दोस्तों देखिए इस LED bulb में क्या प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसका जो ये डिफ्यूज़र है ये वाला, इसे मैं पहले खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए मैं इस डिफ्यूज़र खोल रहा हूँ, तो ये थोड़ा टाइट बैठा हुआ है तो थोड़ा सा जोर लगाएं, देखिए ये खुल गया। अब मैं इस LED bulb को मैं सीरीज टेस्ट लैम्प में इस तरह से लगा देता हूँ और देखता हूँ क्या होता है। तो देखिए ये जो LED bulb है ये जलता नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, देखिए इस तरह का कवर लगा हुआ चिमटा लेता हूँ और इसके सारे S M D L E D को शॉर्ट कर करके देखता हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो देखिए मैं यहाँ पर सारे S M D L E D को शॉर्ट कर करके देखता हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो देखिए यहाँ पर मैं S M D L E D को शॉर्ट कर रहा हूँ और देख रहा हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो एक एक करके आपको इस तरह से शॉर्ट कर करके देखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर शॉर्ट कर रहा हूँ, देखिए कौन सा एलईडी ख़राब है। तो देखिए ये वाला S M D L E D ख़राब है। देखिए यहाँ पर जो ये वाला S M D L E D है ना, यही वाला ख़राब है। तो मुझे अब क्या करना पड़ेगा, देखिए इसमें जो ये MCPCB लगा हुआ है ना, इस MCPCB को बदलना पड़ेगा, यानी कि नया MCPCB लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो ये वाला और ये वाला वायर है, इन दोनों वायर को क्या करना होगा, यहाँ से छुड़ाना होगा। तो इन दोनों वायर को मैं यहाँ से छुड़ा लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि इस MCPCB को कैसे निकालना है और इसमें नया MCPCB को कैसे लगाना है। तो मैं यहाँ से इन दोनों वायर को छुड़ा लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ से इन दोनों वायर को छुड़ा दिए हैं। अब इस MCPCB को कैसे निकालना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये लॉक और ये लॉक है। तो इन दोनों लॉक को क्या करना है, इस तरह से ऊपर की तरफ आपको उठा लेना है। देखिए इस तरीके से आपको दोनों लॉक को इस तरह से ऊपर की तरफ उठा लेना है। उसके बाद टेस्टर को इसके अंदर डालना है और ये देखिए MCPCB ये निकल गया। तो इस तरह से ही MCPCB को निकाला जाता है। अब यहाँ पर नया MCPCB लगाना है, तो मैं यहाँ पर देखिए इस तरह का नया MCPCB है मेरे पास, तो इसे मैं यहाँ पर लगाऊंगा। तो इसमें जो है कि हीटसिंक कंपाउंड लगाना है। तो देखिए मेरे पास हीटसिंक कंपाउंड है, तो इस हीटसिंक कंपाउंड को मैं यहाँ पर अच्छी तरह से लगा देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए मैं इसमें अच्छी तरह से हीटसिंक कंपाउंड लगा दिया हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इस MCPCB को इसमें देखिए इस तरह से बैठा दूंगा अच्छी तरह से, और इसे किस तरह से टाइट करना है वो आप अच्छी तरह से समझिएगा। तो देखिए मैं इसमें इस तरह से इसे बैठा दिया।
अब अगर आप यहाँ पर जो ये लॉक है इसे इधर दबाते हैं और इसे इधर दबाकर सोचेंगे कि ये जो MCPCB है इधर इधर लॉक दबाने के बाद ये वाला कि सही तरीके से बैठ जाए तो ये पूरा टाइट नहीं बैठेगा। तो इधर और इधर इसे दबाने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपको दो स्क्रू लेना है, छोटा जैसा जो इसमें लग जाए उस हिसाब से। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जो LED bulb में इस तरह का स्क्रू लगा हुआ रहता है ना, इस तरह का ही आपको स्क्रू लेना है। और स्क्रू को क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए आपको इसमें से एक स्क्रू को आपको देखिए इस तरह से एक तरफ में इसे इसके अंदर डाल देना है। तो ये टाइट नहीं होगा, ये ढीला ही रहेगा जब इधर डालेंगे तो, ठीक ना। अब दूसरे स्क्रू को क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। दूसरे स्क्रू को आपको इस तरह से लेना है और इसे तिरछा करके, स्क्रू को तिरछा करके इसके अंदर आपको इस तरह से लगाना है। तो ये टाइट होगा, इधर वाला तो ढीला ही रहेगा और इधर टाइट होगा भी नहीं। तो आपको क्या करना है, देखिए इस तरह वाला स्क्रू को टाइट करना है। तिरछा स्क्रू तिरछा लगेगा और इसे आप टाइट करेंगे ना तो ये टाइट होगा, ठीक है, अच्छी तरह से ये टाइट होगा। इसके बाद इधर जब टाइट हो जाएगा ना, उसके बाद आप इधर टाइट कीजिएगा तो ये वाला भी स्क्रू अच्छी तरह से टाइट हो जाएगा। तो इस तरह से आपको दोनों स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। तो ये अच्छी तरह से टाइट हो जाएगा और आपका MCPCB भी अच्छी तरह से बैठेगा। इसके बाद इसे आप चाहें तो इधर इस तरफ से और इधर इस तरफ से दबा दें। अब इसमें जो है कि MCPCB भी अच्छी तरह से टाइट हो चुका है, क्योंकि ये जो हीटसिंक प्लेट है ना, इसमें एक स्क्रू यहाँ और एक स्क्रू यहाँ पर लग चुका है, तो इसके कारण ये वाला जो है ना अच्छी तरह से टाइट हो चुका है। अब यहाँ पर आप देखिए जो ये वाला वायर है, इन दोनों वायर को, एक वायर को यहाँ पर जोड़ना है और दूसरे वायर को देखिए यहाँ पर जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, इस वायर को यहाँ जोड़ लेता हूँ और इस वायर को यहाँ पर जोड़ लेता हूँ। उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इन दोनों वायर को यहाँ पर अच्छी तरह से जोड़ दिए हैं। अब मैं इस LED bulb को जलाकर दिखाता हूँ। तो देखिए ये LED bulb हमारा बिल्कुल सही जल रहा है। अब इस डिफ्यूज़र को मैं क्या करता हूँ, इसमें अच्छी तरह से लगा देता हूँ। तो देखिए ये LED bulb हमारा बिल्कुल सही जल रहा है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से समझ चुके होंगे कि इस तरह के LED bulb में नया MCPCB कैसे लगाया जाता है।